प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आपका स्वागत है। मैं प्रोफेसर संतोष अरोरा आज आपके साथ सामाजिक विज्ञान कक्षा में Vastvikta aur Chitravali के प्रयोग पर चर्चा करूंगी। सामाजिक विज्ञान की कक्षा में एक शिक्षक अपनी विषय वस्तु को प्रस्तुत करने के लिए Vastvikta aur Chitravali का प्रयोग करता है। वो अपनी आवश्यकता के अनुसार या तो वास्तविक वस्तुओं का प्रयोग करता है और जब वास्तविक वस्तुएं उपलब्ध नहीं होती तो Chitravali का प्रयोग करता है। सबसे पहले हम बात करेंगे वास्तविक वस्तुओं की। ये वे वस्तुएं हैं जिन्हें देखा जा सके, छुआ जा सके, सुना जा सके व सूंघा जा सके। अतः जब भी शिक्षक वास्तविक वस्तुओं का प्रयोग कक्षा में करता है तो उसकी छात्र की ज्ञानेंद्रियों का इस्तेमाल होता है। छात्र अपनी ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग करता है, वे उन वास्तविक वस्तुओं को देख सकता है और अगर उसका जी चाहे तो वह उन्हें छू भी सकता है, सुन सकता है और उन्हें सूंघ भी सकता है। एडगर डेल के अनुसार वास्तविक अनुभव स्थूल, चिंतन युक्त व अधिक समय तक स्मृति में रहने वाले होते हैं। जब भी वास्तविक अनुभव या वास्तविक वस्तुएं कक्षा में प्रदर्शित की जाती हैं तो छात्र अपनी पांचों ज्ञानेंद्रियों का इस्तेमाल करता है। जैसा कि मैंने पहले बताया, वो देख सकता है, सुन सकता है, स्पर्श कर सकता है और सूंघ सकता है व चख भी सकता है। क्योंकि अलग-अलग इंद्रियों से ज्ञान को ग्रहण करने की अलग-अलग गति होती है और अलग-अलग दर होती है। यदि कोई छात्र सुनकर के विषय वस्तु को ग्रहण करता है तो वह 10% सीखता है, 10% धारण करता है और यदि कोई छात्र विषय वस्तु को देख कर के सीखता है तो वो उस विषय वस्तु का 20% धारण कर पाता है। यदि कोई छात्र सुनने और देखने के अतिरिक्त यदि क्रिया करता है या करता है तो वह उस विषय वस्तु के 80% भाग को धारण कर सकता है। अतः यहाँ पर यह कहा जा सकता है कि एक छात्र की जितनी अधिक ज्ञानेंद्रियों का इस्तेमाल होगा उसका सीखना उतना ही प्रभावी होगा। वह विषय वस्तु स्मृति में उतने अधिक देर तक जाएगी, लॉन्ग टर्म उसकी दीर्घकालिक स्मृति में जाएगी, वो अधिक देर तक याद रख सकेगा और जिस विषय वस्तु को धारण करते समय या सीखते समय वे अधिक ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग करता है तो वह विषय वस्तु उसको रटने की आवश्यकता नहीं होती है। प्रश्न ये उठता है कि कक्षा के अंदर एक शिक्षक को वास्तविक वस्तुओं का प्रयोग क्यों करना चाहिए। इसका सबसे महत्वपूर्ण कारण ये है कि वास्तविक वस्तुएं आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं।
शिक्षक अपने आसपास के वातावरण से ऐसी विषय वस्तु से संबंधित वस्तुओं को एकत्र कर लेता है जिनका प्रदर्शन वो कक्षा में कर सकता है। जैसे कुछ वो पत्थर इकट्ठे कर सकता है, मिट्टी इकट्ठे कर सकता है, फसलों के दाने इकट्ठे कर सकता है, मोती इकट्ठे कर सकता है, विभिन्न प्रकार की धातुएँ जो कि दैनिक जीवन से संबंधित होती हैं उनको भी एकत्र कर सकता है। अतः ये कहा जा सकता है कि वास्तविक वस्तुएँ आसानी से शिक्षक को उपलब्ध हो जाती हैं। दूसरा, वास्तविक वस्तुओं का प्रयोग इसलिए भी अधिक उपयोगी है कि वास्तविक वस्तुओं से छात्र जनजीवन में संबंध स्थापित कर लेता है, क्योंकि जिन वस्तुओं को वो कक्षा में देख रहा है वही वस्तुएँ उसके दैनिक जीवन में उसको दिखाई देती हैं, अपने आसपास के वातावरण में दिखाई देती हैं। तो छात्र कक्षा में दिखाई जाने वाली वास्तविक वस्तु व उसका संबंध वह अपने दैनिक जीवन से या अपने व्यवहारिक जीवन से कर पाता है। ये वस्तु विषय वस्तु को रुचिकर बनाती हैं। निश्चित रूप से ये वस्तुएँ जब कक्षा में प्रदर्शित की जाती हैं तो छात्र का ध्यान विषय वस्तु पर केंद्रित होता है, क्योंकि ये वस्तुएँ कक्षा में दिखाई जा रही होती हैं। तो छात्र इन विषय वस्तु को देखता है, जब देखता है तो उसकी उसकी उस विषय वस्तु पे रुचि जागृत होती है, क्योंकि उस समय उसकी सभी ज्ञानेंद्रियाँ सक्रिय हो जाती हैं। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि रियल ऑब्जेक्ट जो कि कक्षा में दिखाए जा रहे हैं या वास्तविक वस्तुएँ जो कि कक्षा में प्रदर्शित की जा रही हैं, वो विषय वस्तु को रुचिकर बना देती हैं। वास्तविक वस्तुओं का कक्षा में प्रयोग करने का एक महत्वपूर्ण कारण ये भी है कि ये विषय वस्तु कक्षा में अध्यापक के समय की बचत करती हैं। जैसे यदि कोई शिक्षक किसी अन्य संसाधन के माध्यम से अपने विषय वस्तु को प्रदर्शित करता है, जैसे यदि कोई शिक्षक चित्र बनाता है या चार्ट बनाता है या श्यामपट्ट पर रेखा चित्र बनाता है या मानचित्र बनाता है, तो उसका समय खर्च होता है, जबकि वास्तविक वस्तुओं के प्रदर्शन में समय की बचत होती है। कोई अतिरिक्त समय इसके लिए शिक्षक को नहीं देना होता। उसको अपने दैनिक जीवन से वास्तविक वस्तुओं को एकत्र करना है और कक्षा में आकर के उनका प्रदर्शन कर देना है। तो इसमें शिक्षक को कोई अतिरिक्त समय खर्च नहीं करना पड़ता।
वास्तविक वस्तुएँ जब कक्षा में प्रयोग की जाती हैं तो बहुत अधिक व्याख्या देने की शिक्षक को आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि खुद छात्र इन विषय वस्तुओं से साक्षात्कार कर रहा होता है, इन विषय वस्तुओं से प्रत्यक्षीकरण कर रहा होता है, इसलिए ये विषय वस्तु स्वतः अपने अंदर एक वृहद व्याख्या लिए हुए होती हैं। जैसे एक उदाहरण के माध्यम से मैं अपनी बात को समझाने का प्रयास करती हूँ। जैसे एक शिक्षक सामाजिक विज्ञान की विषय वस्तु विभिन्न धातुओं को कक्षा में दिखाना चाहता है, तो उसके लिए कुछ व्याख्या करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि छात्र उस धातु को देख भी रहा है, उसको छू भी रहा है, उठा भी सकता है, रख भी सकता है और एसोसिएशन संबंध भी स्थापित कर सकता है, अपने जीवन से एसोसिएशन स्थापित कर सकता है कि जो विषय वस्तु, जो धातु कक्षा में दिखाई जा रही है, वही धातु उसके दैनिक जीवन में कहीं ना कहीं प्रयोग भी होती है। वास्तविक विषय वस्तु के लिए वृहद व्याख्या की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि ये विषय वस्तु स्वतः ही अपने अंदर व्याख्या को लिए हुए होती हैं। इनके माध्यम से जो भी अनुभव छात्र को प्राप्त होते हैं वे प्रत्यक्ष होते हैं, जैस जिससे छात्र का मस्तिष्क सक्रिय हो जाता है। जब भी छात्र को किसी विषय वस्तु के प्रत्यक्ष अनुभव प्राप्त होंगे तो छात्र की जिज्ञासा उत्पन्न होगी, छात्र की उस विषय वस्तु में जिज्ञासा उत्पन्न होगी और जिज्ञासा सदैव तत्परता को बढ़ा देती है। तो जब जिज्ञासा उत्पन्न होती है तो छात्र का मस्तिष्क भी सक्रिय हो जाता है। जब शिक्षार्थी का मस्तिष्क सक्रिय होता है तो सीखा गया ज्ञान बोधगम्य होता है, अधिक समय तक याद में रहने वाला होता है, अधिक समय तक स्मृति में रहने वाला होता है और छात्र को वह विषय वस्तु सरलता से समझ में आ जाती है। इस प्रकार यदि कक्षा शिक्षण में शिक्षक वास्तविक वस्तुओं का प्रयोग करता है तो यह वास्तविक वस्तुएँ विषय वस्तु को बोधगम्य और आसान बना देती हैं। कक्षा में हम सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को दिखा सकते हैं। जैसे हम विभिन्न प्रकार की फसलों को दिखा सकते हैं, रबी की फसल को बता सकते हैं, खरीफ की फसल को बता सकते हैं, विभिन्न प्रकार के पत्थरों को हम प्रत्यक्ष रूप से ले जा कर के दिखा सकते हैं, विभिन्न प्रकार के सिक्के हम कक्षा में दिखा सकते हैं, परिधानों को दिखा सकते हैं, विभिन्न राज्यों के परिधान हम एकत्र करके कक्षा में ले जा सकते हैं और दिखा सकते हैं।
कई प्रकार की मिट्टी को भी हम कक्षा के अंदर दिखा सकते हैं। जैसे एक उदाहरण के तौर पर मैं बताना चाहूँगी कि यदि हम कक्षा में मिट्टी का प्रदर्शन करते हैं और अगर वो चार्ट के माध्यम से बताते हैं तो छात्र उसके वास्तविक स्वरूप का एक अनुमान लगाता है कि मिट्टी कितने प्रकार की होती है। जैसे बलुई मिट्टी, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, चिकनी मिट्टी। अगर हम इनके चित्र बनाते हैं तो छात्र इनका अनुमान लगाता है। और यदि हम इन मिट्टियों को कक्षा में वास्तविक रूप में दिखाएँ तो छात्र इनके रंग को भली भांति पहचान सकता है। जैसे हम कहते हैं लाल मिट्टी, अगर हम छात्र से कहते हैं कि मिट्टी लाल, लाल मिट्टी होती है या मिट्टी लाल होती है, तो छात्र किसी भी तरह के लाल रंग का प्रत्यक्षीकरण कर सकता है। और यदि हम वास्तव में इस लाल मिट्टी को जाकर के कक्षा में ले जाकर के दिखाते हैं तो छात्र समझ जाता है कि वास्तविक रूप में लाल मिट्टी कैसे दिखाई देती है। इसी प्रकार से हम विभिन्न प्रकार के गहने कक्षा में ले जा कर के दिखा सकते हैं। तो सामाजिक विज्ञान विषय में इतिहास की, भूगोल की ऐसी तमाम सारी विषय वस्तु हैं जिनके हम वास्तविक स्वरूप को कक्षा में ले जाकर छात्रों को दिखा सकते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि ये वास्तविक वस्तुएँ एकत्र कहाँ से की जाएं। शिक्षक वास्तविक वस्तुओं को कई तरह से एकत्र कर सकता है। जैसे जब वह छात्रों को शैक्षिक भ्रमण के लिए ले जाता है तब भी विषय से संबंधित वस्तुएँ वहाँ से एकत्र की जा सकती हैं। दूसरा तरीका वास्तविक वस्तुओं को एकत्र करने का होता है समुदाय से। समुदाय में ऐसे बहुत सारे व्यक्ति होते हैं जिनसे हम इन वस्तुओं को एकत्र कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर मैं बताना चाहूँगी, जैसे हम जरी जरदोजी के बारे में छात्रों को बताना चाहते हैं तो समुदाय में जरी जरदोजी के ऐसे कलाकार और ऐसे कर्मकार मौजूद हैं जो कि उनके पास में ये विषय, ये सामग्री उपलब्ध होती है। ऐसे ही हम किसान से खेती किसानी के उपकरण ले सकते हैं। कई सारे समुदाय में ऐसे व्यक्ति होते हैं जो विशेष विषय से संबंधित होते हैं, उनसे हम इन उपकरणों को ले सकते हैं और कक्षा में जाकर के दिखा सकते हैं। दूसरा तरीका, अगर स्थानीय स्तर पर संग्रहालय है या समुदाय स्तर पर या विद्यालय स्तर पर संग्रहालय है तो हम उस संग्रहालय से वास्तविक वस्तुओं को किराए पर प्राप्त कर सकते हैं। कुछ समय के लिए वहाँ से ये वस्तुएँ ली जा सकती हैं और कक्षा में दिखाई जा सकती हैं, क्योंकि संग्रहालय में बहुत सारी कलाकृतियाँ होती हैं, बहुत सारे परिधान होते हैं, विभिन्न राज्यों के परिधान हो सकते हैं, बहुत सारी पांडुलिपियाँ हो सकती हैं, ऐसी बहुत सारी सामग्री संग्रहालयों में होती है। तो उनसे हम किराए पे लेकर अपने छात्रों को कक्षा में इन वस्तुओं को दिखा सकते हैं।
वास्तविक वस्तुओं को दिखाने के लिए शिक्षक अपने संसाधनों का प्रयोग भी कर सकता है। एक शिक्षक के अपने संसाधन भी होते हैं, वे अपने संसाधनों के माध्यम से इन वस्तुओं को जुटा सकता है और कक्षा में ले जा कर के छात्रों को दिखा सकता है। जो भी वास्तविक वस्तुएँ अगर इनका प्रयोग शिक्षक अपने कक्षा शिक्षण में करता है और छात्र यदि अधिगम प्रक्रिया में वास्तविक वस्तुओं का प्रयोग करता है तो उसका अधिगम अधिक प्रभावशाली होता है, क्योंकि वास्तविक वस्तुओं के माध्यम से एक छात्र ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से सीखता है और ज्ञानेंद्रियाँ ज्ञान का द्वार कही जाती हैं। जब छात्र सीखने के लिए ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग करता है तो वो अधिक प्रभावपूर्ण तरीके से सीख पाता है। दूसरी उपयोगिता और लाभ इनका ये भी है कि वास्तविक वस्तुओं का जब प्रदर्शन कक्षा में किया जाता है तो छात्र को वास्तविक अनुभव प्राप्त होते हैं और वास्तविक अनुभव अधिक स्थूल होते हैं। इसलिए अधिक इन वस्तुओं के माध्यम से यदि छात्र सीखता है तो छात्र को कोई भी विषय वस्तु रटने की आवश्यकता नहीं होती, वो उसकी स्मृति में अधिक समय तक बनी रहती है। इन वस्तुओं के माध्यम से शिक्षण रुचिकर होता है क्योंकि छात्र का ध्यान विषय वस्तु पर केंद्रित हो जाता है और छात्र सीखने में रुचि लेता है। वास्तविक वस्तुओं के कक्षा में प्रयोग के कई लाभ हैं। सबसे पहला लाभ तो ये ये वास्तविक वस्तुओं का प्रयोग जब कक्षा में किया जाता है तो छात्र की ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग होता है। छात्र विषय वस्तु को या वास्तविक वस्तुओं को देख सकता है, उन्हें छू सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि वो ज्ञानेंद्रियों का प्रयोग करता है, क्योंकि ज्ञानेंद्रियाँ ज्ञान का द्वार कही जाती हैं। इसलिए ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से सीखा हुआ ज्ञान अधिक स्थूल होता है और अधिक समय तक छात्र की स्मृति में बना रहता है। वास्तविकता का एक और लाभ ये भी है कि इसके द्वारा छात्र को जो भी अनुभव प्राप्त होते हैं वह वास्तविक होते हैं, उसमें किसी भी प्रकार का बनावटीपन नहीं होता। छात्र को अनुभव को धारण करने में कोई विशेष कल्पना का इस्तेमाल नहीं करना पड़ता, इसलिए जो भी अनुभव छात्र को प्राप्त होते हैं वो वास्तविक होते हैं। दूसरा, इसका एक लाभ ये भी है कि जब वास्तविक वस्तुओं को कक्षा में दिखाया जाता है तो छात्र विषय वस्तु में रुचि लेने लगता है, क्योंकि छात्र का ध्यान विषय वस्तु पर केंद्रित हो जाता है और जब ध्यान विषय वस्तु पर केंद्रित होगा, कहीं भटकेगा नहीं, तो छात्र की विषय में रुचि स्वतः ही उत्पन्न हो जाएगी।
वास्तविक वस्तुओं को कक्षा में प्रयोग करने का एक लाभ ये भी है कि ये वस्तुएँ बोधगम्य होती हैं। इनके द्वारा सीखा गया ज्ञान आसानी से ग्रहण किए जाने योग्य होता है और आसानी से समझ में आने वाला होता है, क्योंकि जब वास्तविक वस्तुओं का प्रयोग या वास्तविकता का प्रयोग कक्षा में किया जाता है तो छात्र की इंद्रियाँ सक्रिय होती हैं और सीखा हुआ ज्ञान बोधगम्य हो जाता है। जहाँ एक और वास्तविक वस्तुओं का जब हम कक्षा में प्रयोग करते हैं तो उसके लाभ हैं, वहीं इसके दूसरी ओर इसके प्रयोग के कुछ दोष भी हैं। इसका एक दोष ये भी है कि जब वास्तविक वस्तुओं का प्रयोग या वास्तविकता का प्रयोग जब हम कक्षा में कर रहे होते हैं तो ये संपूर्ण कक्षा को दिखाई नहीं देती, क्योंकि ये वास्तविक होती हैं, अपने मूल रूप में, मूल आकार में होती हैं, तो इसलिए ये पूरी कक्षा को दिखाई नहीं देती। उदाहरण के तौर पर यदि हम विभिन्न प्रकार की मिट्टी का वास्तविक रूप कक्षा में लेकर के जाते हैं तो मिट्टी पूरी कक्षा में दिखाई नहीं देगी। मेज पर रखे हुआ मिट्टी का वास्तविक रूप पीछे बैठे हुए छात्रों को दिखाई नहीं देगा, तो ये वस्तुओं को छात्र देख नहीं पाते हैं, या ऐसी वस्तुएँ जो छोटी होती हैं वो भी पीछे से दिखाई नहीं देती। इन वस्तुओं को एक कक्षा से दूसरी कक्षा तक ले जाना कठिन होता है, तो वास्तविक वस्तुएँ एक कक्षा से दूसरी कक्षा में ले जाने में इनको कठिनाई होती है। जो वस्तुएँ बहुत अधिक बड़ी हैं या जो वस्तुएँ बहुत अधिक छोटी हैं उनको हम कक्षा में वास्तविक रूप में नहीं दिखाई दे सकते, क्योंकि ये मूल रूप में या तो बहुत अधिक बड़ी हैं या बहुत अधिक छोटी हैं। बहुत अधिक बड़ी हैं तो ये कक्षा में ले नहीं जाई जा सकती, जैसे यातायात के साधन। यातायात के साधन को यदि आपको पढ़ाना है तो आप वास्तविक वस्तुओं के माध्यम से नहीं पढ़ा सकते। इसके लिए आपको किसी अन्य संसाधनों का प्रयोग करना ही होगा। वास्तविक वस्तुएँ, कुछ वस्तुएँ ऐसी होती हैं जो कि महँगी होती हैं, जिसे हमें समुदाय के लोगों से नहीं ले सकते या समुदाय के लोग उन्हें हमें नहीं देते या वो कहीं से भी हमें प्राप्त नहीं होती और उसे हम विद्यालय में नहीं ले जा सकते। तो महँगी वस्तुओं को हम प्रत्यक्ष रूप से कक्षा में वास्तविक रूप में नहीं दिखा सकते। तो ये वास्तविक वस्तुओं की खामियां हैं। इसके लिए हम Chitravali का प्रयोग करते हैं। Chitravali एक त्रिआयामी लघु मॉडल है। ये एक फ्लैट चित्र ना होकर के त्रिआयामी उपकरण है जो कि सीखने को बढ़ाता है। चित्र और Chitravali में एक प्रमुख अंतर यही है कि चित्र द्विआयामी होते हैं और Chitravali त्रिआयामी होती है।
Chitravali की ये विशेषताएँ होती हैं कि Chitravali बच्चों के लिए अधिक मनोरंजक होती है। इसके द्वारा हम भूगोल, इतिहास और नागरिक शास्त्र की विषय वस्तु को बच्चों को बता सकते हैं। इसके द्वारा त्रिआयामी विचार कक्षा में लाया जा सकता है। Chitravali दो प्रकार की होती हैं, एक है शू बॉक्स Chitravali और दूसरी है पिज़्ज़ा बॉक्स Chitravali. जो शू के बॉक्स, जूते के बॉक्स में बनाई जाए वो Chitravali शू बॉक्स Chitravali कहलाती है और जो पिज़्ज़ा बॉक्स होता है उस शेप के, उस आकृति के किसी बॉक्स में बनाई जाए तो उस Chitravali को पिज़्ज़ा बॉक्स Chitravali कहते हैं। Chitravali को बनाने के कुछ प्रमुख पद हैं। सबसे पहले योजना। सबसे पहले शिक्षक को ये योजना बना लेनी चाहिए कि Chitravali किस विषय पर बनानी है और उसके बाद उससे संबंधित प्रत्येक विषय वस्तु की, प्रत्येक आयाम की, प्रत्येक घटक की खोज करनी चाहिए। जो भी हम Chitravali बनाने जा रहे हैं उसकी हर विषय वस्तु का शिक्षक को अध्ययन कर लेना चाहिए। उसके बाद Chitravali का एक रफ स्केच एक शिक्षक को बनाना चाहिए और शिक्षक को ये सूची बना लेनी चाहिए कि एक Chitravali को बनाने के लिए कौन-कौन सी सामग्री की ज़रूरत पड़ेगी, इसको सूचीबद्ध कर लेना चाहिए। ये सामग्री जैसे चित्र में दिखाई गई हैं कि एक Chitravali को बनाने के लिए एक शू के डिब्बे की ज़रूरत पड़ेगी, रंगों की ज़रूरत पड़ेगी, कैंची की ज़रूरत पड़ेगी और ग्लू यानी गोंद या कोई चिपकाने वाले पदार्थ की ज़रूरत पड़ेगी। Chitravali बनाने का पहला पद है सर्वप्रथम विषय को चुनना चाहिए। कोई भी विषय चुना जा सकता है, जैसे किसी का शासनकाल चुना जा सकता है, कोई जंगल का विषय चुना जा सकता है। जैसे आज के इस वार्ता में मैंने सोलर सिस्टम को चुना है। इसके आधार पर हमें एक बॉक्स लेकर उसकी पृष्ठभूमि को बना लेना चाहिए। आप चित्र में देख सकते हैं हमने सोलर सिस्टम को बनाने के लिए, सौर मंडल की Chitravali बनाने के लिए एक पृष्ठभूमि तैयार की है। पृष्ठभूमि तैयार होने के बाद उसमें प्रयोग होने वाली हमें सामग्रियों को एकत्र कर लेना चाहिए। ये सामग्री जानवर हो सकते हैं, मानव आकृतियाँ हो सकती हैं। इनका आकार एक इंच से बारह इंच तक हो सकता है। हमने सौर मंडल को बनाने के लिए छोटी बॉल को चुना है। बॉक्स के अंदर स्थापित करने के लिए जो नमूने हम बना रहे हैं उनको यदि हम लटकाना चाहते हैं तो हमें सुई धागे का प्रयोग करना होगा और अगर हम चिपकाना चाहते हैं तो हमें कोई चिपकाने वाले पदार्थ, गोंद या फेविकॉल का प्रयोग करना होगा।
Chitravali के ये प्रमुख भाग होते हैं। कोई भी Chitravali आप बनाएं तो उसका प्रमुख भाग होता है, पहला होता है बॉक्स, दूसरा उसकी पेंटेड पृष्ठभूमि, तीसरा उसमें लगाए जाने वाले कटआउट्स या कोई भी नमूने, ये खिलौने भी हो सकते हैं, और धरातल पर किया जाने वाला पेंट। Chitravali जब भी हम कक्षा में प्रयोग करते हैं तो इसके प्रमुख लाभ ये हैं। Chitravali कक्षा में उपयोगी है। इसकी तुलना हम भूतकाल से वर्तमान में कर सकते हैं। छात्रों में इसके द्वारा सृजनात्मकता का विकास होता है। Chitravali का निर्माण छात्र स्वयं कर सकते हैं। Chitravali त्रिआयामी होती है, इसलिए इसके हर एंगल का, हर दृष्टिकोण का, हर आयाम से छात्र इसको सीख और समझ सकते हैं। Chitravali के द्वारा जो विषय वस्तु प्रस्तुत की जाती है वो रोचक होती है। छात्र में कल्पना शक्ति का विकास होता है। Chitravali देखने में आकर्षक होती है, इसलिए छात्र का ध्यान विषय वस्तु पर ही केंद्रित रहता है। Chitravali का एक दोष ये भी है कि इसको रखने के लिए अधिक जगह की आवश्यकता होती है और दूसरा, इसको लाने और ले जाने में इसके टूटने का भय बना रहता है। और इसका तीसरा प्रमुख दोष यह है कि एक शिक्षक Chitravali बनाना तो चाहता है, परंतु कई बार उससे संबंधित सामग्री उसको प्राप्त नहीं हो पाती और वो Chitravali नहीं बना पाता। छात्रों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।